Assalamualaikum my YouTube family, क्या हाल चाल है। आज मैं आपके लिए एक ऐसी अनोखी रेसिपी लाई हूँ asli ghee की कि पहले कभी आपने यूट्यूब पे नहीं देखी होगी। साथ में asli ghee भी हमने निकाला और ये देखें इतना मज़े का यम्मी डिज़र्ट। ये डिज़र्ट हमने जो बनाया है ये भी हमने asli ghee से बचाया हुआ दूध, उसका हमने डिज़र्ट बनाया है और Malai का हमने घी निकाला है। इसको बनाने में कोई मुश्किल नहीं होने वाली, बहुत आसान मेथड है। मैं जब तक स्टार्ट करती हूँ आप लोग मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए और like भी कर दीजिए। ये देखिए मैंने Malai निकाल ली थी, डीप फ्रीज़र में से जमी हुई Malai है, इसको मैंने निकाल के पिघला के रख लिया था और अब मैं इसको चूल्हे पर रख दूँगी हल्की आंच पर एक पतीली के अंदर यूं का यूं ही हमने इसको अच्छे से पिघला लेना है, बिल्कुल Malai का दूध बन जाए। हमने इस तरह इतनी देर तक इसको 10 से 15 मिनट चूल्हे पर रख के पकाना है Malai को, और कोई चम्मच नहीं चलाना, कुछ भी नहीं करना। बस ये तो थोड़ा सा जमा हुआ था मेरा तो मैंने एक दो दफ़ा इसको हिलाया है और आप इसको रख कर आप अपने काम कर दी कर लीजिए। बहुत आसानी से आपका asli ghee बनने वाला है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, कोई परेशानी नहीं आने वाली आपको asli ghee निकालने में। ये देखें ये मेरा दूध अच्छे से पिघल चुका है और अच्छी तरह बन गया है। ये ये मैंने 10 से 15 मिनट तक इसको पकाया है और बिल्कुल कोई चम्मच नहीं चलाया, मुस्तकिल मैंने इसको छोड़ दिया था। सिर्फ वीडियो ऑन करने के टाइम पर मैंने चम्मच चलाया ताकि आप लोगों को मैं दिखा सकूं। देखें कितना गाढ़ा हो चुका है पककर और कितना थिकनेस आ चुकी है इसके अंदर। 15 मिनट तक मैंने इसे 10 से 15 मिनट तक लो फ्लेम पे मैंने इसको पकाया है, हल्की आंच करके हमने इसको बनाया है। जिसमें भी आपने घी बनाना है ना, उस पतीले का आपने थोड़ा साइज़ बड़ा रखना है, क्योंकि अभी हमने इसके अंदर बर्फ़ डालनी है और ठंडा ठंडा पानी डालना है ताकि वो बाहर गिरे ना, इसलिए पतीले का साइज़ थोड़ा बड़ा रखिएगा। क्रीम बनाने के लिए, मक्खन निकालने के लिए इसका Malai जो बनेगी और फिर इसका जो टेक्सचर बनेगा इतना स्मूथ, इतना मज़ेदार सा कि मैं आपको बता नहीं सकती। देखिए मैं कुछ नहीं किया, सिर्फ ये 15 मिनट तक हमने इसको पकाया है लो फ्लेम पे और हमारा पक्के ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। कोई मेहनत नहीं लगने वाली, कोई परेशानी नहीं आने वाली, ना ही कोई दिक्कत होने वाली है। बिल्कुल अच्छे से समझिए, बिल्कुल टेंशन के लिए बग़ैर इतने आराम से आप asli ghee बना सकते हैं। ये देखें हमारा बिल्कुल अच्छे से पिघल चुका है और ये गाढ़ा भी हो चुका है दूध। देख सकती हैं आप हमारी तमाम Malai को हमने पिघला लिया है और ये इतना थिक हो चुका है। Malai जब तक बन रही थी 10 से 15 मिनट आप अपने काम निपटा कर आ सकती हैं, कोई हर्ज नहीं। ये देखिए मैंने बर्फ़ ली थी, एक छोटी पतीली में बर्फ़ जमा ली थी हमने और मैंने इसके दो टुकड़े कर लिए थे। एक टुकड़ा मैंने अभी डाल दिया। अब हम इसका फ्लेम बंद नहीं करेंगे, चूल्हा याद रहे चूल्हा बंद नहीं करना, हल्की आंच पर ही रहने देना है। और बर्फ़ का टुकड़ा हमने इसमें छोड़ दिया, बर्फ़ पिघलेगी, हमने इसको इस तरह से पिघला लेना है चम्मच से। और हम एक और जो बर्फ़ का टुकड़ा है वो भी अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। जब ये बर्फ़ पिघलने लगेगी ना तो फिर हम ये वाला भी टुकड़ा इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसके अंदर डाल के अच्छे से इसको पिघलाएं और चूल्हा बंद नहीं करना, याद रहे चूल्हा नहीं बंद करना है, इसको अच्छे से पिघलाना है हमने, फिर हम चूल्हा बंद करेंगे आखिर में। अब हम क्या करेंगे, बर्फ़ हमारी पिघलने वाली थी, एक गिलास देखें बर्फ़ वाला ठंडा यख पानी मैंने लिया है, आप वो एक गिलास इसके अंदर डाल दें। दो गिलास पानी तकरीबन होते हैं ठंडा यख चिल बर्फ़ वाला पानी, मगर हम एक गिलास जितनी हम बर्फ़ ऐड कर चुके थे इसके अंदर और एक गिलास हमने ठंडा चिल पानी हमने ऐड किया है इसके अंदर। और अब हम इसको तब तक चम्मच चलाएंगे जब तक ये अच्छे से पिघल ना जाए बर्फ़ और हमारा जो मलाई का घी है वो बन ना जाए। जब तक घी ऊपर नहीं आ जाता जब तक हमने इसमें चम्मच चलाना था। और ये देखें हमारा पूरा घी ऊपर आ चुका है और हमारी बर्फ़ पिघल चुकी है। अब मैं इसमें चम्मच नहीं चलाऊंगी, सिर्फ आपको दिखाने के लिए। अब हम क्या करेंगे कि ये देखें अच्छे से हमारा कितना मज़ेदार सा घी साफ़ सुथरा निकल आया है। अब हम इसको एक छन्नी की मदद से छान लेंगे। छन्नी की मदद से आप बआसानी छानिए, छन्नी की मदद से इसको छान लीजिए, बहुत अच्छी तरह से ये छन जाएगा। हमने आटा छानने वाली छन्नी ली है और हम अब इसको घी को छान लेंगे इसके अंदर। अच्छी तरह छान लीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, कोई परेशानी नहीं आने वाली। जब तक मैं घी छान रही हूँ आप जाके मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए और साथ में मेरी वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताया करें आपको मेरी रेसिपी या मेरी टिप्स, मेरी वीडियो, मेरे आइडियाज़ आपको कैसे लगते हैं। ये देखिए कितना अच्छे से मेरा ये छन गया है और साथ में हमारा खोया भी रेडी हो चुका है। कितना अच्छा सा हमारा ये घी छन चुका है और ये जो है ना थिक थिक सा ही हमारा जो है खोया बना है। खोए को हम अलग कर लेंगे, कोई भी मीठा या डिज़र्ट आप बनाएं ये उसमें आपके काम आ जाएगा। अब ये देखिए जो हमने छान लिया है हमारा घी कितना ऊपर आपको नज़र आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, इसको डीप फ्रीज़र के अंदर जमने के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारा घी जो भी है वो जम जाएगा और नीचे और नीचे दूध बैठ जाएगा इसका। अब हम इसको डीप फ्रीज़र में सात से छः से सात घंटे आप रख सकते हैं, यानी आपके डीप फ्रीज़र में जैसी कूलिंग होती है आप उस हिसाब से रख दीजिए। ये जमना चाहिए ऊपर की जो मलाई है हमारी, ये हमने अब इसको डीप फ्रीज़र में रख दिया। देखें आप कितना बर्फ़ वाला हो रहा है और मेरा ये चार घंटे में, चार से पाँच घंटे में मेरा रेडी हो चुका था। ये देखें कितना अच्छे से थिकनेस है इसके अंदर, मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। ये देखें कितना थिक हो चुका है। अब मैं क्या करूँगी, इसको एक छुरी की मदद से इसके जितनी भी मलाई है ना ऊपर की, जो हमारा घी बन चुका है, मैं इसको अलग कर लूँगी। ये देखें कितना थिक है कि छुरी भी अंदर नहीं जा रही थी, थोड़ा ज़्यादा, क्योंकि हमारा घी इतना ज़्यादा निकला ना, इतनी कम मलाई में इतना ज़्यादा घी निकला है हमारा माशाल्लाह से। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से मैं छोटा सा एक छेद कर लूँगी इसमें से और थोड़ा सा मलाई का टुकड़ा निकाल के मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें कितना हमारा नीचे दूध पिघला हुआ है और ऊपर हमारा जितना भी घी था ये जम चुका है। और घी की मोटी थे देखें, आप देख सकते हैं, बसानी नज़र आ रही है आपको। अब मैं क्या करूँगी, एक पतीली के अंदर इसका सारा दूध जितना भी है ना वो उसके अंदर निकाल लूँगी एक पतीली में, ताकि उस दूध का हम डिज़र्ट बना सकें। कुछ छानने की ज़रूरत नहीं है आपको, बस इस तरह से आपको पतीली के अंदर डाल लेना है, दूध को अलग कर लेना है। और दूध भी बिल्कुल इतना अच्छा फ्रेश मिल्क, बिना किसी चिकनाई का, बिना किसी चिकनाई से पाक, इतना अच्छा दूध कि अब हम इसका डिज़र्ट आराम से बना सकेंगे। और मैं डिज़र्ट की रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँगी। इतना अच्छा हमारा डिज़र्ट था। ये देखिए मैंने पूरी जो है Malai में से दूध अलग कर लिया है और अब Malai को काट काट के मैं इसको एक पतीली में डाल लूँगी, क्योंकि इसको भी हमने पिघलाना है। और आप देख सकते हैं हमारी Malai कितनी थिक थी। ये देखें कितनी मोटी Malai निकली है हमारी Malai का, यानी कि ये हमारा घी बन चुका है। अब हम इस घी को क्या करेंगे, बिल्कुल पिघला लेंगे। और हमारा दूध देखें ये कितना अच्छे से दूध निकल आया, बिल्कुल गाढ़ा फ्रेश मिल के इसका डिज़र्ट बनाएंगे। इतना अच्छा सा डिज़र्ट बनेगा, यकीन जानिए आप दुआएं देंगी। ना कुछ फेंकना पड़ा, ना कोई बर्तन सने, ना कोई मशीन का झंझट। अब हमने इसको लो फ्लेम पे रख दिया है और यकीन जानिएगा इसका घी जब निकलना शुरू होगा ना, आप मुझे दुआएं देंगे। ये देखिए कितना अच्छे से पिघल रहा है। और हाँ, याद रखिएगा इसके अंदर चम्मच नहीं चलाना, बिल्कुल भी नहीं चलाना, ताकि इसके पर्टिकुलर घी के अंदर शामिल ना हो और हमारा घी अच्छे से निकल आए। ये देखिए चम्मच में मैं आपको लगा के दिखाती हूँ, तमाम ये हमारा घी है। और घी के अंदर हल्के हल्के जो भी इसके अंदर दूध के जो ज़र्रात हैं वो जलाने हैं हमने, और हमारा घी बिल्कुल रेडी हो जाएगा। ये देख सकते हैं हमारा माशाल्लाह खुशबू भी इतनी अच्छी बेहतरीन आ रही है। इसको पकने में कोई सारा दिन नहीं लगा, कोई हमारी मेहनत दरकार नहीं थी इसके साथ। सिर्फ एक हमने Malai पिघला के और किस तरह से असली घी निकाला है, ये आप देख सकते हैं हमारा घी कितना अच्छा सा रेडी हो चुका है। ये जो ऊपर का हल्का हल्का बचा है अब हम इसको भी जला लेंगे और दो सेकंड लगेंगे मेरा ख्याल है। हमारा घी बिल्कुल तैयार हो चुका था दस मिनट के अंदर अंदर। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा रेडी हो चुका है घी। आपने देखा हमारा कितना अच्छा सा रेडी हो चुका है बिल्कुल। अब हम इसको क्या करेंगे, छन्नी की मदद से छान लेंगे। इतना अच्छा सा घी आपने कभी भी पहले नहीं निकाला होगा। आप जब इस रेसिपी को बनाएंगे आप मुझे दुआएं देंगे। इतनी आसानी, ना कोई मेहनत हुई, ना कोई परेशानी, ना कोई दिक्कत, ना कोई काम में रुकावट।
इतने अच्छे से हमारा घी निकला है। और ये देखें, ये अब हम जब तक हमारा घी बन रहा है ना, आखिर में हम इसका डिज़र्ट रेडी कर लेते हैं। मैंने चूल्हा जला लिया था और मैंने दूध उबलने रख दिया था। अब मैंने इलायची पाउडर लिया है, पीस ली थी मैंने इलायची को, चार पांच इलायचियों को पीस लिया था और थोड़ा सा कद्दूकश किया हुआ खोपरा, साबुत खोपरा हमने कद्दूकश कर लिया था। मैं इसको डाल दूँगी और दूध में अच्छे से मैं इसको मिक्स करके थोड़ी देर पकाऊँगी। इसको पकाने से इस तरह से अच्छे से चम्मच चला लीजिए ताकि ये मिक्स हो जाए। मिक्स होने के बाद अब हमने एक साशा, छोटा साशा ले लें, छोटा पैकेट रंगीन सवैयों का। रंगीन सवैयों का एक पैकेट हमने ले लिया था। इसके अंदर ये देखें, ये मैंने पूरा का पूरा पैकेट एग्जिट दूध के अंदर डाल दिया था और दूध को मैं अच्छे से चलाती रहूँगी जब तक हमारी सवैयाँ अच्छे से पकनी शुरू ना हो जाए, वरना ये नीचे लग जाती हैं, चिपक जाती हैं सवैयाँ। ये सब आप लोग भी जानते होंगे। और ये हमारा इतना अच्छा डिज़र्ट बना था और इतनी अच्छी, बिल्कुल नॉर्मल जैसे हमारा मिल्क आता है फ्रेश, ये बिल्कुल वैसे ही लग रहा था मिल्क, ना कोई इसमें स्मेल थी ना कुछ था। हमारा घी बिल्कुल तैयार हो चुका है। आए अब हम इसको ऐसा करते हैं, छान लेते हैं छन्नी की मदद से। बाल्टी भर घी बनाया और यकीन जानिएगा इतना ज़बरदस्त घी। ये देखें कितना अच्छा सा हमारा घी तैयार हो चुका है। कोई दिक्कत नहीं आई, कोई परेशानी नहीं हुई मुझे, ना मेरा कोई टाइम वेस्ट हुआ, ना मेरा सारा दिन ज़ाया हुआ घी बनाने में, ना ही कोई बर्तन भरे हैं। इतना अच्छा, और छानने में भी यकीन कीजिएगा कोई दिक्कत या कोई दुश्वारी पेश नहीं आई कि कोई पर्टिकुलर इसके अंदर रह गए हों, कोई ज़र्रात रह गए हों दूध के। ये देखें कितना अच्छा बिल्कुल फ्रेश घी। कभी आपने इस तरह से बाज़ार से लिया होगा, अब आप ख़ुद निकाल सकते हैं घर के अंदर अपने हाथों से, अपने सामने बिल्कुल साफ़ सुथरा प्योर घी। ये देख सकते हैं आप माशाल्लाह से कितना अच्छा घी निकला है। आप मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। मेरा घी देखें आप कितना अच्छा, बिल्कुल फ्रेश, एकदम बिल्कुल फ्रेश लग रहा है ना। इतना अच्छा, ना कोई ज़र्रात है इसके अंदर, ना ही कुछ है, बिल्कुल क्लीन, साफ़ शफाफ। बाल्टी भर के मैंने घी निकाला है डेढ़ किलो Malai से। यकीन जानिएगा इतना अच्छा, और खुशबू भी इतनी अच्छी थी इसकी, इतनी अच्छी स्मेल आ रही थी। आपको मेरी घी वाली वीडियो अच्छी लग रही तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और मेरी वीडियो को शेयर भी कीजिए। अगर किसी दोस्तों के साथ आप शेयर करना चाहते तो कीजिए, ताकि वो भी इस तरह से फ़ायदा उठाएं। सर्दियाँ आ चुकी हैं, asli ghee हमारे बहुत काम आता है। लोग रोटी पे लगा के खाते हैं, साग में बना के खाते हैं। asli ghee हमारी ताकतवर होती है, जाहिर सी बात है कि तो कितना फ़ायदेमंद हैगा ये हमारे लिए। आप लोग बनाएं इसी तरह से, मेरी रेसिपी को फॉलो करके मुझे दुआएं देंगे। अब ये हमारा मीठा भी रेडी हो चुका है, आप ये देख सकते हैं कितना अच्छा माशाल्लाह इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी।
ये देख सकते हैं आप लोग कितना अच्छा माशाल्लाह मीठा बना है। और अब मैं इसके अंदर चीनी ऐड करने लगी हूँ। एक कप चीनी मैंने डाली थी, आप अपने हस्ब ज़रूरत डाल सकते हैं। और जो भी मीठा बनाएं आप उसमें चीनी लास्ट में डाला करें। मीठा कुछ भी बनाएं मीठा तो चीनी लास्ट में डालेंगे, इतने अच्छा सा मीठा बनेगा हमारा और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। और चीनी को अच्छे से हम पका लेंगे, इसके अंदर पका के थोड़ी देर छोड़ देंगे पकने के लिए। जब ये बिल्कुल पक जाएगी चीनी अच्छे से पका के इसको फिर हम डिश आउट निकालेंगे। मेरे चैनल को अभी भी मैं आपको कहती हूँ, आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है मेरे चैनल को Subscribe कर दिया करें। मेरे लिए समझें, मैं अपने लिए इनाम समझूंगी आपकी तरफ से। ये देखें मेरा मीठा बिल्कुल रेडी हो चुका है पक के, कितना अच्छा, इतनी अच्छी खुशबू सब कुछ। और ये देखें बिल्कुल ऐसा लग रहा है हमने फ्रेश मिल्क का बनाया है, कितना अच्छा माशाल्लाह से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है और बहुत अच्छे से पक चुका हैगा। मैं अब इसको डिश आउट कर लिया है, है ना। कितना अच्छे से मीठा बन के रेडी हुआ है ये हमारा। और मेरी वीडियो को like कीजिए, शेयर कीजिए, Subscribe कीजिए। मैं आप लोगों के साथ इतनी अच्छी वीडियो और इतनी मेहनत से तैयार करती हूँ तो मेरे लिए एक गिफ्ट बनता है और वो गिफ्ट है Subscribe कर दें मेरे चैनल को, like कर दें और अपने प्यारों के साथ शेयर कर दें। बाल्टी भर कर घी कौन बताएगा आपको बनाने के लिए, यकीन जानिए दुआएं देंगे। कुछ भी ज़ाया नहीं हुआ हमारा, ना हमारा मिल्क ज़ाया हुआ, ना हमारी Malai ज़ाया हुई। ये देख सकते हैं हमने Malai का जो है घी निकाल लिया और जो दूध था इसका
डिज़र्ट बना लिया हमने।